Forest products and their utility. तो यहाँ पे हमें बताया कि फॉरेस्ट प्रोडक्ट जो है वह एंड उसकी जो यूटिलिटी उसके किस किस तरह से यूज़ होता है उसके बारे में बताया है। Forest are useful to the mankind in the many ways. Timber wood from the teak and the sal is used for the furniture making. Boats are the prepared from the wood of the sundari trees of the Sundarban. Sport goods and the packing boxes are prepared from the wood of pine and the chir trees. Turpentine is the, uh, prepared from the liquid from the chir trees and the sandalwood is used to the prepare the perfumed oil, cosmetic etc. Basket toys and goods of the home dire-, home decoration etc. are the made from the bamboo trees and the forest also the provide the lac यानी कि sealing wax and the resins, gums, rubber, honey cane and etc. आंवला जो है वह बह-, आंवला, बहेड़ा, हरड़े, ashwagandha etcetera the whole medicine utility. तो यहाँ पे हमें बताया है कि जो भी हमें फॉरेस्ट से मिलती है, जो भी वेजिटेशंस वगैरह वह जो है हमें कई तरह से जो है यूज़ होती है, जिसमें हमें बताया कि फॉरेस्ट से मिलने वाली जो यहाँ पे जो भी वुड्स वगैरह जो है यहाँ पे साल की वुड्स वगैरह वो फर्नीचर बनाने में यूज़ होती है। उसके बाद में बताया कि सुंदरवन से मिलने वाली जो सुंदरी ट्रीज जो है उनकी जो लकड़ियाँ वगैरह जो है वह यहाँ पे हमें बोट, स्टीमर वगैरह बनाने में यूज़ होती है। एंड हिमालय के जो है यहाँ पे शीत प्रदेश से मिलने वाली जो भी यहाँ पे देवदार एंड चीड़ की जो भी लकड़ी वगैरह है उनका जो यूज़ है वह यहाँ पे टॉयज़ वगैरह बनाने में एंड गुड्स एंड जो होम डेकोरेशन की चीज़ वगैरह, पैकिंग की जो यहाँ पे बास्केट वगैरह बनाई जाती है उसके लिए वह यूज़ होती है। तो इस तरह से यहाँ पे हमें बताया कि चीड़ का जो रस है उससे यहाँ पे टर्पेंटाइन बनाया जाता है एंड चंदन जो है उससे सुंदर जो है उससे यहाँ पे काफ़ी जो है उससे यहाँ पे सौंदर्य प्रसाधन यानी कि कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स वगैरह में जो है परफ्यूम वगैरह, ऑयल वगैरह बनाने में उसका यूज़ होता है। एंड आगे हमें बताया कि इस तरह से जो खिलौने एंड डेकोरेशन की चीज़ें वगैरह जो है टोकरी, बास्केट्स वगैरह जो है यह बांस से बनाई जाती है। एंड यहाँ पे हमें बताया कि इस तरह से जंगलों से जो लाख एंड उसके बाद में जो है यहाँ पे, अ, रेसिन, गम्स, रबर, हनी कैन वगैरह जो यह सब मिलता है। एंड यहाँ पे आंवला, हर्रे, बहरा, अश्वगंधा जैसी और भी कुछ जो है यहाँ पे मेडिसिन यूटिलिटी जो है वह मिलती है। नेक्स्ट है medicine utility of the vegetation, जिसमें यहाँ पे हमें बताया है कि सर्पगंधा, तो यहाँ पे बताया हमें in the high blood pressure की हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम जो होती है तो उस टाइम पे जो सर्पगंधा जो है इसका यह जो है यूज़ मेडिसिन की तरह होता है। नेक्स्ट है ए बैक्टीरियल रेसिस्टेंस जो है उसके लिए लीमड़ो या लीमड़ो यानी कि जो नीम का यूज़ होता है जीवाणु प्रतिरोधक के लिए। तो जो है यहाँ पे कोल्ड, कफ एंड फीवर वगैरह होता है तो तुलसी का मेडिसिन की तरह यूज़ होता है। एंड यहाँ पे हमें बताया कि treatment of the heart elements जो है यानी कि जो हृदय के रोग वगैरह होते हैं उसमें जो है यहाँ पे अर्जुन जो है उसका यूज़ होता है। एंड यहाँ पे हमें बताया गैस एंड द कफ जो है इम्प्यूरिटीज जिसके लिए जो है यहाँ पे बिली यानी कि जो बेल है उसका यूज़ होता है। डायबिटीज़, फीवर, जॉइंट पेन वगैरह जो है उनके लिए जो है यहाँ पे गिलोय का यूज़ होता है। नेक्स्ट हमें बताया कि कंस्टिपेशन, हेयर डिसीज वगैरह जो है उसके लिए हर्रे का यूज़ होता है, कब्ज वगैरह जिनको होती है उसके लिए।
Cures and the gas acidity digestive वगैरह जिनको प्रॉब्लम होती है उनको यहाँ पे जो है मेडिसिन की तरह आंवला जो है वह वो लोग यूज़ करते हैं। एंड हमें बताया है कि skin and the dental gums disease वगैरह जो यानी कि स्किन एंड दांत दांत वगैरह जो है सड़ जाते हैं तो उसमें जो करंजी है उसका यूज़ होता है। तो इस तरह से जो है यहाँ पे इन सारे मेडिसिन का यूज़ किस तरह से होता है, कौन सी बीमारी में होता है, वह हमें बताया गया है। Besides the leaf plates from the khakro leaves, the cashews from the khair tree and the beedi from the timru leaves are the also prepared. Forest provide the livelihood and the food to the forest dwellers. This way the forest contribute into the special and the economic development of the mankind. तो यहाँ पे हमें बताया कि इसके अलावा जो है यहाँ पे तेंदू के पत्ते से जो यहाँ पे उसके बारे में बताया कि पत्तल दाने जो है दोने खेर की लकड़ी से जो कत्था वगैरह एंड तेंदू के पत्ते से जो यहाँ पे बीड़ी वगैरह जो है वह बनाई जाती है। एंड यहाँ पे हमें बताया कि इस तरह से जो ये हमारे लिए जो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट में एंड हमारे सोशल डेवलपमेंट में जो वेजिटेशन है वह काफ़ी यूज़फुल मानी जाती है। Environmental importance of the forest. तो यहाँ पे हमें जो है फॉरेस्ट का इन्वायरमेंटल इंपॉर्टेंस क्या है वह बताया है। The environmental importance of the forest is as follow, जिसमें बताया सबसे पहले कि forest are useful to the bring rain. तो यहाँ पे बताया कि जंगल में बारिश लाने, जंगल जो है फॉरेस्ट वो बारिश लाने के लिए जो है काफ़ी यूजफुल होते हैं। They control the atmosphere from the becoming adverse. तो यहाँ पे हमें बताया कि वातावरण जो है उसे यहाँ पे एडवर्स बनाने के लिए जो है एटमॉस्फेयर को एडवर्स होने से कंट्रोल में करने के लिए भी जो है यहाँ पे फॉरेस्ट जो है वह वह जो है यहाँ पे इम्पोर्टेंस होते हैं। And the provide the life saving oxygen. तो यहाँ पे हमें बताया है कि वातावरण जो है उसको यहाँ पे विषम बनने से रोकते हैं एंड यहाँ पे ऑक्सीजन जो है वह प्रोवाइड करते हैं। फॉरेस्ट कंट्रोल द फ्लड्स. तो यहाँ पे हमें बताया कि जो यहाँ पे बाढ़ वगैरह आती है उसको जो है यहाँ पे फॉरेस्ट कंट्रोल करते हैं। They absorb the harmful gas like the carbon dioxide. तो यहाँ पे हमें बताया कि वह जो फॉरेस्ट है वह यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड जैसे जो हार्मफुल गैस है उन्हें अब्जॉर्ब करते हैं। Forest prevent the soil erosion. तो यहाँ पे हमें बताया कि सॉइल इरोजन होने से भी फॉरेस्ट जो है यहाँ पे प्रिवेंट करते हैं। Forest maintain the ground water. तो यहाँ पे हमें बताया कि फॉरेस्ट जो है वे ग्राउंड वाटर को भी मेंटेन करके रखते हैं। Forest restrict the advancing desert. तो यहाँ पे हमें बताया कि फॉरेस्ट जो है वो यहाँ पे डेजर्ट को आगे बढ़ने से भी रोकते हैं। Forest are useful in the reducing the air pollution. Air pollution को कम करने में भी जो है फॉरेस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। Forest enhance the natural beauty. तो यहाँ पे हमें बताया कि फॉरेस्ट जो है वे नेचुरल ब्यूटी को भी बढ़ाते हैं। फॉरेस्ट प्योरीफाई द एयर. तो यहाँ पे फॉरेस्ट जो है जंगल वो जो है यहाँ पे एयर को यानी हवा को भी प्योरीफाई करते हैं। And forest are the ideal place, place, places for the adventures tourism and activities. तो यहाँ पे हमें बताया कि फॉरेस्ट जो है वो आइडियल्स होते हैं एंड यहाँ पे टूरिस्ट वगैरह जो होती है वह एक्टिविटीज़ वगैरह होती है। And some forest are the reserved to the national park and the sanctuaries and and the biodiversities. तो यहाँ पे हमें बताया कि कुछ जो ऐसे फॉरेस्ट होते हैं उन्हें यहाँ पे national park, sanctuaries and the biodiversity की तरह जो है रिजर्व रखा जाता है।
फॉरेस्ट कंजर्वेशन तो यहाँ पे हमें आगे बताया कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन यानी कि जंगलों का जो है यहाँ पे संरक्षण क्यों होना चाहिए। तो यहाँ पे हमें बताया है ecosystem is form due to the inter relation is the biosphere and the mankind but due to the anti-environmental activities and the selfishness of the man to the ecosystem is disturbed. Man's insatiable desire to the procure land is the responsible for the destruction of the forest and forests are destroyed also by the increasing the population and policy of the establishing industrial units away from the residential areas, urbanization, multipurpose project, the contribution of the roads, jhums cultivation to get the timber and the fuel wood, forest fire, etc. Ecological balance is the disturbed due to the destruction of the forest. तो यहाँ पे हमें बताया है कि वन्य जीवन जो है वो प्राणी जीवन, मानव जीवन के जो है यहाँ पे उन सभी के बीच में जो यहाँ पे जो इंटर रिलेशनशिप होता है, परंतु यहाँ पे मानव का जो यहाँ पे पर्यावरण विरोधी यानी कि ह्यूमंस एक्टिविटीज़ जो है जो कि यहाँ पे इन्वायरमेंटल के अगेंस्ट होती है, जिससे कि यहाँ पे जो है इन प्रवृत्तियों की जो मानसिकता स्वार्थ वृत्ति के कारण जो है यहाँ पे काफ़ी असर हमें देखने को मिला है। एंड जंगलों का जो विनाश है यह मानव के लिए जो है पाई जाने वाली सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है, जिसमें यहाँ पे बताया कि यह जो पॉपुलेशन कंट्रोल एंड उसके बाद में जो यहाँ पे इंडस्ट्री जो है उससे दूर ले जाने के लिए जो यहाँ पे शहरीकरण वगैरह जो है वह भी किया जाता है, यानी कि urbanisation, multipurpose project, construction road वगैरह, रोड का कंस्ट्रक्शन वगैरह जो है यह सारा भी जो है यहाँ पे नाश हो रहा है। एंड दावानल वगैरह जो हो रहा है जिसकी वजह से जंगल वगैरह जो है उनका नाश हो रहा है, तो जिसकी वजह से हमारा जो इन्वायरमेंटल जो है वह बिगड़ा है। एंड यहाँ पे हमें आगे बताया कि जंगलों का विनाश होने से जो यहाँ पे हमारे जो इन्वायरमेंटल है उस पर काफ़ी हमें जो एडवर्स इफेक्ट देखने को मिलता है, जिसमें यहाँ पे हमें बताया कि जैसे कि जो वर्षा की मात्रा रेनफॉल जो है वह कम हो जा रही है, ग्लोबल वार्मिंग जो है यह यहाँ पे इंक्रीज होता जा रहा है, ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है वह भी बढ़ रहा है, डेजर्ट वगैरह बढ़ रहे हैं एंड जो यहाँ पे वाइल्ड लाइफ जो है वह भी यहाँ पे खतरे में जाने जाते हैं। तो इस तरह से जो है यहाँ पे इसका काफ़ी एडवर्स इफेक्ट जो है ह्यूमंस लाइफ पर एंड जो एनिमल्स लाइफ वगैरह जो है उन पर भी पड़ रहा है। तो यहाँ पे हमें बताया कि नेशनल पॉलिसी जो 1952 है उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे 33% जो है यहाँ पे जियोग्राफिकल विस्तार जो है यहाँ पे वह कैसा होना चाहिए, फॉरेस्ट वाला होना चाहिए, जिसमें यहाँ पे बताया कि इंडिया की जो है लगभग 23% जो है उतने में ही यहाँ पे जो है जंगल है, जबकि हमें बताया कि गुजरात में जो है यहाँ पे 10% जितना ही यहाँ पे जो है गुजरात में 10% जितना ही जंगल का क्षेत्र आया हुआ है। इस तरह से जंगलों का जो है डिस्ट्रक्शन जो हो रहा है उसे रोकना ज़रूरी हो रहा है, जिसकी वजह से जो है हम यहाँ पे यहाँ पे हमें जो इसका संरक्षण करना भी काफ़ी ज़रूरी है कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन होना नेसेसरी है।
Remedies to the conserve forest तो यहाँ पे हमें बताया कि जो यहाँ पे फॉरेस्ट को जो है कंजर्व करने के लिए कौन सी रेमेडीज़ है, उसके बारे में बताया गया है। In order to protect and conserve the forest, the government of the India implemented a national forest policy in 1952. In 1980, the parliament passed the legislative act and in the 1988 the new national policy was announced. Following steps should be taken to the preserve forest. तो यहाँ पे हमें बताया है कि 1952 में जो यहाँ पे गवर्नमेंट ने जो है यहाँ पे कुछ रेमेडीज़ वगैरह जो है वो इम्प्लीमेंट की है, जिसमें जो यहाँ पे नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी जो है वह इम्प्लीमेंट की है गवर्नमेंट ने। एंड उसके बाद में 1980 में जो है यहाँ पे गवर्नमेंट ने एक एक्ट भी पास किया है 1988 में, जो कि नेशनल पॉलिसी की तरह से जाना गया। एंड उसके बारे में हमें यहाँ पे बताया कि उसमें रेमेडीज़ कौन कौन सी है फॉरेस्ट को प्रिजर्व करने के लिए, जिसमें यहाँ पे हमें बताया है कि forest are our nation resources, take is as a moral duty to the protect them. तो यहाँ पे बताया है कि फॉरेस्ट जो है वह हमारी किसी एक इंसान की जो है यहाँ पे रिसोर्सेज किसी एक इंसान के लिए नहीं है, किसी एक जो है इंसान की वह संपत्ति नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे हमें बताया है कि लोगों को ये समझना चाहिए कि यह जो है यहाँ पे नेशंस, हमारे नेशंस के रिसोर्सेस है, तो उसका जो है यहाँ पे प्रोटेक्ट करना हम सबकी मोरल ड्यूटी मानी जाती है। एंड उसके बाद में हमें बताया है tree felling should be stopped, यानी कुछ ट्री हो रहा है तो ट्री को कटने से रोकना चाहिए। Heavy punishment must be inflicted to the who cut the trees illegally. तो यहाँ पे हमें बताया कि जो यहाँ पे इलीगली ट्रीज को कट कर रहे हैं उन्हें यहाँ पे जो पनिशमेंट करना, उन्हें पनिशमेंट देनी चाहिए। Increase the public participation in the Van Van Mahotsav and the special forestry. Trees must be planted on either sides of the wasteland and the river, railway tracks and the roads of the rice dam. तो यहाँ पे हमें बताया कि वन महोत्सव जैसे जो सामाजिक वनीकरण कार्यक्रम है उन सब में जो यहाँ पे उनमें जन जन भागीदारी वगैरह बढ़ानी पड़ती है। पड़ती ज़मीन, नदी, रेलवे, सड़कों के दोनों तरफ जो है यहाँ पे पेड़ वगैरह लगवाने चाहिए। एंड उसके बाद में हमें बताया कि creates the awareness about the environmental environment through the environmental education and the system school syllabus celebrate the environment related days. तो यहाँ पे हमें बताया है कि इन्वायरमेंट के लिए जो है अवेयरनेस लोगों में लानी चाहिए, जैसे कि स्कूल सिलेबस में उसको इंक्लूड करना चाहिए, एजुकेशन में इंक्लूड करना चाहिए एंड इन्वायर इन्वायरमेंटल रिलेटेड जो डेज वगैरह हैं उन्हें भी यहाँ पे सेलिब्रेट करना चाहिए कि जिससे सभी लोगों में जो है यहाँ पे इन्वायरमेंट के लिए जो है उन लोगों में अवेयरनेस आए। जिसमें यहाँ पे बताए ट्वेंटी फर्स्ट मार्च जो है उसे वर्ल्ड फॉरेस्ट डे की तरह सेलिब्रेट किया जाता है। ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को अर्थ डे की तरह सेलिब्रेट किया जाता है। फिफ्थ जून जो है उसे वर्ल्ड इन्वायरमेंटल डे जो है उसकी तरह सेलिब्रेट किया जाता है। जुलाई मंथ को जो है यहाँ पे वन महोत्सव की तरह सेलिब्रेट किया जाता है। एंड सिक्सटीन सितंबर जो सिक्सटीन सितंबर है उसे यहाँ पे वर्ल्ड ओजोन डे की तरह जो है सेलिब्रेट किया जाता है।
Take the precautions to avoid the forest fire and in the case of the fire it must be doused immediately. तो यहाँ पे हमें बताया कि जंगल में आग न लगे इस बात का ध्यान रखना चाहिए। Use the renewable energy resources such as the solar energy, bioenergy, wind energy, etc. in place of the traditional resources like the wood used to the get energy. तो यहाँ पे हमें बताया कि जैसे हम ट्रेडिशनल रिसोर्सेज का जैसे यूज़ करते हैं यहाँ पे लाइक कि यहाँ पे हमें जैसे कि एनर्जी वगैरह चाहिए तो उसके लिए हम वुड का यूज़ करते हैं, तो उसके प्लेसेस पे जो हमें यहाँ पे रिन्यूएबल जो है यहाँ पे जो भी एनर्जी रिसोर्सेज है उनका यूज़ करना चाहिए, जैसे कि solar energy, bio energy, wind energy वगैरह। Explain the importance of the forest to the people through the broadcasting media and the bring the public awareness about it. तो यहाँ पे हमें बताया कि फॉरेस्ट की इंपॉर्टेंस के बारे में जो है यहाँ पे मीडिया में वगैरह जो है इनके द्वारा लोगों को समझाए एंड यहाँ पे लोगों में जन जागृति लाए। तो यहाँ पे हमें आगे बताया है कि लाइक टू नो, जिसमें यहाँ पे बताया है कि वर्ल्ड फॉरेस्ट ईयर जो है वह जो है यहाँ पे हमें बताया कि 2011 जो है उसे यहाँ पे वैश्विक लोक जागृति लाने के उद्देश्य से 2011 को जो है विश्व वन वर्ष के रूप में उसे घोषित किया गया है। एंड उसके बाद में बताया है कि यहाँ पे सोशली फॉरेस्ट्री मीन्स जो है यहाँ पे इन्वायरमेंट वगैरह जो बना रहे, society and the rural development जो है उन्हें कंजर्व करना, फॉरेस्ट को कंजर्व करना, प्लांट ट्रीज वगैरह को कंजर्व करने के लिए जो है यहाँ पे वर्क किया जाता है। एफ आर आई यानी कि forest research institute undertakes the forest related the research. तो यहाँ पे हमें बताया है कि देहरादून में जो है यहाँ पे एफ आर आई जो है वह यहाँ पे रिसर्च वर्क कर रही है। तो स्टूडेंट्स हमारा ये लेसन यहाँ पे कंप्लीट होता है। आपको एक्सरसाइज दी है जो नोटबुक में कंप्लीट करनी है। Thank you so much.